आप सभी लोग कैसे हैं? आज हम पढ़ेंगे क्लास एट्थ साइंस का पहला chapter crop production and management. तो आइए देखते हैं क्या है इस चैप्टर में। Paheli and Boojho went to their uncle's house during the summer vacation. गर्मियों की छुट्टियाँ थी, पहेली और बूजो दो बच्चे थे, वे अपने अंकल के घर गए। Their uncle is a farmer. तो उनके जो अंकल थे वो एक किसान थे। One day they saw some tools like khurpi, sickle, shovel, plough etcetera in the field. अब एक दिन क्या हुआ, क्योंकि किसान थे तो खेत में काम करते थे, तो वो बच्चों ने वहाँ पर खेत में क्या क्या चीज़ें देखी, उन्होंने कुछ टूल देखे जिनमें खुरपी, मिट्टी खोदने के काम आती है खुरपी, सिकल, सिकल जो है दराती को कहते हैं जिससे कि घास वगैरह काटी जाती है, सोवल, सोवल एक बेलचा होता है, प्लो हल, तो ऐसे कुछ औजार उन्होंने देखे जो कि खेत में पर रखे हुए थे। तो अब बूझो के मस्तिष्क में कोई बात आई, वो बोला I want to know where and how we use this these tools. तो उसने, क्योंकि वो शहर का बच्चा था, उसने ध्यान, उसे पता नहीं होगा कि इन टूल्स का उपयोग कहाँ होता है, तो वो सोचने लगा कि भाई मैं ये जानना चाहता हूँ कि इन औजारों का प्रयोग कैसे और कहाँ किया जाता है। You have learned that all living organisms require food. तो आप सबको इससे पहले भी आप लोगों ने पढ़ा ही है कि जितने भी जीव जंतु होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उनको भोजन चाहिए। Plants make their plants can make their food themselves. तो जो प्लांट होते हैं वो अपना भोजन खुद बना लेते हैं। Can you recall how green plant synthesize their own food? क्या आपको पता है कि जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, हरे पेड़ पौधे होते हैं, अपना भोजन कैसे बनाते हैं? तो हमने पिछली कक्षाओं में पता है हमें, लास्ट जो इससे पहले की क्लासेस थी तो उनमें हम जानते हैं कि जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण से अपना भोजन बनाते हैं। Animals including humans can not make their own food. जबकि जो जितने भी जीव जंतु हैं जिसमें मनुष्य भी आते हैं, वो अपना भोजन खुद नहीं बना सकते। वे अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं? वे अपना भोजन प्लांट्स से मिलता है उनको। So where do animal get their own food from? तो एनिमल्स को अपना फूड कहाँ से मिलता है? उनको अपना फूड प्लांट से मिलता है, जो कि फोटोसिंथेसिस से अपना फूड बनाते हैं।
But first of all why do we eat why do we have to eat food अब उससे पहले हमें ये जानना चाहिए कि आखिर हमें भोजन करने की ज़रूरत क्यों पड़ी। You already know that energy from the food is utilize by organisms अब जो हमारे शरीर के अंग होते हैं बहुत सारे तो उनको अपना कार्य करने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? भोजन की ज़रूरत होती है, उनको ऊर्जा की ज़रूरत होती है, एनर्जी की ज़रूरत होती है। For carrying out their various body functions तो जिससे कि वो अपने बॉडी फंक्शंस को कर सकें। अब कौन कौन से बॉडी फंक्शंस कर सकें? उसमें से कुछ बॉडी फंक्शंस जैसे हैं सच एज डाइजेशन। डाइजेशन मतलब होता है पाचन। जब हम भोजन करते हैं तो उसके बाद शरीर के अंदर जाके वो छोटे छोटे हिस्सों में जाता है, उसके बाद वो एब्जॉर्ब करती है बॉडी हमारी, तो ये सारी जो प्रोसेस है उसको डाइजेशन कहते हैं। रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन मतलब जो हम सांस लेते हैं और फिर जो ऑक्सीजन हमारे अंदर जाती है, ये पूरी प्रोसेस जो है ये रेस्पिरेशन के अंदर आती है। एंड एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन में हमारे शरीर के अंदर के जितने भी हानिकारक तत्व होते हैं वो जिस विधि से बाहर निकलते हैं उसको हम एक्सक्रीशन कहते हैं। We get our food from plants और एनिमल और बोथ। तो जितने भी जीव जंतु हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, वो कहीं ना कहीं अपना जो फूड लेते हैं या तो प्लांट से लेते हैं या फिर एनिमल्स से लेते हैं, जीव जंतुओं से लेते हैं, या फिर दोनों से। कुछ ऐसे भी एनिमल्स होते हैं जो दोनों को, एनिमल्स को भी और प्लांट्स को दोनों को खाते हैं। Since we all need food, how can we provide food to a large number of people in our country. अब वो जो फिर सोचने लगा कि हम सभी को जबकि भोजन की ज़रूरत है, तो जो हमारे देश में इतनी बड़ी जनसंख्या, इतने सारे लोग हैं, उन सबको भोजन कैसे मिलेगा? तो उसके लिए पहेली ने क्या सुझाव दिया? वो बोलती है food has to be produce on a large scale. हमें क्या करना होगा? हमें बहुत बड़े मात्रा में भोजन का उत्पादन करना होगा, खेती करनी होगी। तो उसके नीचे और सॉल्यूशन दिया है, देखिए, in order to provide food for a large population regular production. हमें क्या करना चाहिए? फूड का रेगुलर प्रोडक्शन करना चाहिए, लगातार उसकी पैदावार, खेती हमें लगातार करते रहनी चाहिए। प्रॉपर मैनेजमेंट, जो खेती कर रहे हैं वो अच्छी तरह से फले फूले फलीभूत हो, उसमें बीमारी ना लगे, सही तरीके से उसका रख रखाव हो, इसका ध्यान भी करना चाहिए। एंड डिस्ट्रीब्यूशन, उसके बाद हमें जब फसल तैयार हो जाती है तो किस प्रकार से हम उस फसल को ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंचा सकें, ये भी, इसका भी ध्यान करना होगा, is necessary.
नेक्स्ट है एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। तो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस क्या है देखते हैं। Till ten thousand B C E people were nomadic. तो आज से बहुत साल, दस हज़ार साल ईसा पूर्व जो है, जो मनुष्य था उस, तो वो उसमें घुमक्कड़ प्रवृत्ति का था, एक जगह स्थिर नहीं रहता था। They were wandering in groups from place to place. तो वो उनके बहुत झुंड रहते थे और वो एक जगह से दूसरी जगह पर जाते थे। क्यों जाते थे? In search of food and shelter. वो भोजन की तलाश में और शेल्टर मतलब घर के रहने की तलाश में। They ate raw fruits and vegetable. कच्चे, रॉ फ्रूट्स मीन्स कच्चे फल एंड वेजिटेबल मीन्स सब्जियाँ। तो कच्चे फल और सब्जियाँ खाते थे। And started hunting animals for food. और धीरे धीरे उन्होंने क्या करा कि जानवरों को भोजन के लिए मारना शुरू करा, यानी कि जानवरों का शिकार करना शुरू कर दिया। Later they could cultivate land and produce rice. धीरे धीरे उन्होंने खेती करनी शुरू करी। जब खेती करी तो फिर उन्होंने क्या क्या प्रोड्यूस किया? Rice, wheat and other food crops. तो चावल, धान कहते हैं जिसको, वीट मतलब गेहूं और अदर फूड क्रॉप्स और अदर जो भी क्रॉप्स थी, फसलें थी, उनको उसने उगाना शुरू किया। दस वॉज बॉर्न एग्रीकल्चर। इस प्रकार से कृषि की शुरुआत हुई। When plants of the same kind are cultivated at one place on a large scale it is called a crop. अब प्रश्न ये उठता है कि फसल है क्या, व्हाट इज़ क्रॉप, क्या क्रॉप है? तो फसल ये है, इससे एक प्रश्न भी बनता है हमारा कि व्हाट इज़ क्रॉप. तो आइए देखिए इसका आंसर क्या है। The plant of same kind are cultivated at one place on a large scale is called crop. तो जब हम एक ही तरह के पौधों को बड़ी मात्रा में हम उनको बोते हैं, उनकी खेती करते हैं, और तो इसको हम कहते हैं क्रॉप। उस एक ही तरह के पौधे होने चाहिए बड़ी मात्रा में, जिससे कि हम उनकी पैदावार कर सकें। For example crop of wheat means all the plants grown in the field are that of wheat. अब उदाहरण के लिए देखते हैं, अगर हम कहें कि क्रॉप ऑफ वीट मतलब अगर गेहूं की फसल की बात करी जाए तो हमारा उससे तात्पर्य ये होगा कि एक बड़ी जगह में हमने सारे जो पौधे बोए हैं वो किसके हैं, गेहूं के हैं। तो उसको हम बोलेंगे कि हमने गेहूं की फसल तैयार की है, या फिर हमने क्या तैयार किया है, क्रॉप ऑफ वीट तैयार किया है। तो आज अभी हम इतना ही देखते हैं। इसके बाद हमने अभी तक जितना भी पढ़ा इसमें कुछ क्वेश्चंस निकलते हैं। अब हम देखते हैं कि उन क्वेश्चंस के क्या-क्या आंसर्स होंगे।
तो आइए देखते हैं जो कुछ हमारे पास कीवर्ड्स थे जो इन पैराग्राफ्स में आए। सबसे पहला वर्ड है सिंथेसाइज। सिंथेसाइज देखिए, the process of production of any substance is known as synthesize. तो सिंथेसाइज क्या है कि जब हम किसी चीज़ को बहुत की पैदावार करते हैं या बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं सिंथेसाइज, किसी चीज़ को बनाना। Digestion, the process by which the food is broken into simpler substance so that it can absorb by the body. तो डाइजेशन क्या है, जब हम कोई भोजन ग्रहण करते हैं उसके बाद वो हमारे शरीर के अंदर जाके छोटे छोटे हिस्सों में टूटता है और धीरे धीरे शरीर द्वारा अवशोषित या उसको बॉडी हमारी एब्जॉर्ब कर लेती है, जिससे कि जितने भी उसमें पोषक तत्व होते हैं वो हमारे शरीर के अंदर चले जाते हैं। तो इस पूरी प्रोसेस को बोलते हैं digestion. Respiration, the process by which living things produce energy by use of oxygen. तो जब हम सांस लेने में अंदर ऑक्सीजन लेते हैं, वो ऑक्सीजन बॉडी पार्ट्स में लास्ट हमारे सेल यानी कि कोशिका तक जाती है और जो इस प्रोसेस में एनर्जी या ऊर्जा निकलती है, इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं respiration. Excretion, excretion the process of removing waste material from our body. अब हमारे शरीर में जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो बहुत सारे हानिकारक पदार्थ भी बनते हैं जिनको शरीर से बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हम बीमार पड़ जाएंगे। तो ये जो शरीर से बाहर निकालने की प्रक्रिया होती है इसको हम बोलते हैं एक्सक्रीशन। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, how green plant synthesize their food. तो जो ग्रीन प्लांट है वो अपना भोजन किस प्रकार बनाते हैं, तो उसका आंसर नीचे लिखा हुआ है। आंसर्स में देखिए, by the process of photosynthesis. तो वो अपना कैसे बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। थोड़ा फोटोसिंथेसिस पे बात कर लेते हैं। फोटोसिंथेसिस क्या होती है, जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो सनलाइट की प्रेजेंस में जो हमारा एटमॉस्फेयर है उससे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ज़मीन से जो उनकी रूट्स हैं अंदर वहाँ से वो वाटर एब्जॉर्ब करते हैं, और जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं उनकी जो लीव्स यानी कि पत्तियाँ जो होती हैं उसमें एक ग्रीन पिग पिगमेंट होता है जिसको हम कहते हैं क्लोरोफिल। तो क्लोरोफिल की हेल्प से कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की मदद से और सनलाइट की प्रेजेंस में जो ग्रीन प्लांट्स अपना फूड बनाते हैं, भोजन बनाते हैं, उस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। और इस पूरी प्रोसेस में क्या होता है, ग्रीन प्लांट जो फूड बनाता है और उसके बाद जो ऑक्सीजन गैस है वो एटमॉस्फेयर में वापस भेजता है। तो इसीलिए हम कहते हैं ग्रीन प्लांट्स हमारे कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं या सोखते हैं और ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं या छोड़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, why do we need food, हमें भोजन की ज़रूरत क्यों पड़ती है, हमें क्यों चाहिए भोजन। तो इसका आंसर देखिए नीचे, to perform different body functions like digestion, respiration, excretion आदि एक्सेट्रा। तो इसमें बोल रहा है कि अगर हम जो हम फ़ूड लेते हैं तो उसके, उसकी मदद से जो हमें एनर्जी मिलती है, उस एनर्जी से हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे डिफरेंट बॉडी फ़ंक्शंस होते हैं, जैसे डाइजेशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, जिसकी अभी हमने ऊपर बात की थी, इन ऐसे ही और भी बहुत सारे हमारे बॉडी फ़ंक्शंस होते हैं, उन सबको पूरा करने के लिए हमें फ़ूड की ज़रूरत पड़ती है। थर्ड क्वेश्चन है, how can we provide food to a large population. अब बहुत बड़ी जनसंख्या के लिए हम फूड कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं, तो इसका आंसर क्या है, by regular production, proper management of distribution of food. तो दो चीज़ हमें करनी पड़ेगी, एक तो हमें खेती की uh, जो रेगुलर प्रोडक्शन है, कहने का मतलब है खेती लगातार खेती करते रहनी पड़ेगी, और साथ ही प्रॉपर management ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, जो फसल तैयार होगी वो उसका मैनेज करना है, उसके साथ उसको किस तरह से हम सब जगह पहुंचा सके जिससे कि वो सब लोगों तक उसकी पहुंच हो सके। तो इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या कि इस तरह से हम जो फूड है पूरे सभी जगह पे वो कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन है इसमें डिफाइन क्रॉप। क्रॉप को डिफाइन करिए। तो क्रॉप को हमने वैसे ही डिफाइन किया था, इससे पहले भी हमने जब जब हमने पैराग्राफ में देखा था, तो एक बार फिर से देख लेते हैं। इसका आंसर नीचे है, plant of same kind cultivated on a large scale at one place. Plant of same kind, एक ही तरह के सारे जो प्लांट्स अगर हम बहुत बड़ी मात्रा में एक जगह पर उनको कल्टीवेटेड मतलब लगाएं, बोएँ, तो इसको बोलते हैं हम क्रॉप। तो इस तरह से हमारे जो ये आ, तीन या चार पैराग्राफ हमने पढ़े, उस पर बेस जो कीवर्ड्स थे, क्वेश्चन आंसर्स थे, हमने देखा। तो आप सब लोग इसको अपने कॉपी में नोट कीजिएगा और साथ ही इसको एक बार रिवाइज ज़रूर करेंगे। Thank you.